फ्रेंड्स, जब ग्लोबल इकोनॉमी में हमारी हिस्सेदारी सबसे अधिक थी और वो समय था हमारा देश का, उसका एक बड़ा कारण भारत का ताकतवर ट्रेड और एक्सपोर्ट था। हमारे दुनिया के लगभग हर हिस्से के साथ ट्रेड लिंक्स रहे हैं और ट्रेड रूट्स भी रहे हैं। आज जब हम ग्लोबल इकोनॉमी में अपनी उस पुरानी हिस्सेदारी को वापस पाने का प्रयास कर रहे हैं, तब भी हमारे एक्सपोर्ट का रोल बहुत अहम है। पोस्ट कोविड ग्लोबल वर्ल्ड में जब Global Supply Chain को लेकर आज एक व्यापक डिबेट है, तब हमें नए अवसरों का लाभ उठाने के लिए पूरी ताकत लगा देनी है। आप सभी जानते हैं कि इस वक्त हमारा एक्सपोर्ट जीडीपी का लगभग 20% है। हमारी अर्थव्यवस्था के साइज, हमारे potential, हमारी manufacturing और service industry के बेस को देखते हुए इसमें बहुत वृद्धि की संभावना है। ऐसे में आज जब देश Aatmanirbhar Bharat के मिशन पर चल रहा है, तो उसका एक लक्ष्य exports में Global Supply Chain में भारत की हिस्सेदारी को कई गुना बढ़ाने का भी है। और इसलिए आज हमें ये सुनिश्चित करना है कि इंटरनेशनल डिमांड के अनुसार हमें एक्सेस मिले, ताकि हमारे बिजनेस खुद को स्केल अप कर सके, ग्रो कर सके। हमारी इंडस्ट्रीज को भी बेस्ट टेक्नोलॉजी की तरफ जाना होगा, इनोवेशन पर फोकस करना होगा और R and D में हिस्सेदारी बढ़ानी ही पड़ेगी। ग्लोबल वैल्यू चेन में हमारा शेयर इसी रास्ते पर से चलकर ही आगे बढ़ेगा। कॉम्पिटेंस, कंपटीशन और एक्सेलेंस को प्रोत्साहित करते हुए ही हमें हर सेक्टर में ग्लोबल चैंपियंस तैयार करने हैं।